नमस्कार, मैं हूँ Sukirti Mishra. आप देख रहे हैं Newstimes Network का News बुलेटिन। सबसे पहले Headlines. CAA प्रदर्शनकारियों को सीएम योगी की चेतावनी, तलवार लेकर मारकाट करने वालों की आरती नहीं उतारेंगे। परिवार सहित रामपुर से सीतापुर जेल शिफ्ट किए गए आजम खान, अखिलेश करेंगे मुलाकात। दिल्ली हिंसा की सुनवाई कर रहे जज मुरलीधर का तबादला, पुलिस को लगाई थी फटकार। दिल्ली उपद्रव, हिंसा में मरने वालों की संख्या 30 पहुंची, 106 लोग गिरफ्तार। दिल्ली हिंसा के बीच आप पार्षद पर लगा आईबी के अफसर की हत्या का आरोप। और अब खबरें विस्तार से। CAA प्रदर्शनकारियों को सीएम योगी की चेतावनी, तलवार लेकर मारकाट करने वालों की आरती नहीं उतारेंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बुधवार को विधानसभा में नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ प्रदर्शन करने वालों को चेतावनी दी। उन्होंने कहा कि 12-15 लोग तलवार लेकर आएंगे, मारकाट करेंगे तो उनकी आरती नहीं उतारी जाएगी। आगजनी और तोड़फोड़ करके कानून हाथ में लेने की इजाजत किसी को नहीं दी जाएगी। नोट कर ले, गलत फहमी है तो दिमाग से निकाल लें, कयामत का दिन कभी नहीं आने वाला। विधानसभा में बजट पर हुई चर्चा का जवाब देते हुए मुख्यमंत्री ने कहा कि सरकार सबका विकास करेगी, लेकिन तुष्टीकरण किसी का नहीं करेगी। सभी अपनी परंपराओं के अनुसार त्योहार मनाएं, लेकिन दूसरों के मामलों में दखल देंगे तो खामियाजा भुगतना पड़ेगा। पिछली सरकार में पुलिस लाइन में जन्माष्टमी नहीं मनाई जाती थी, कांवड़ यात्रा में डीजे नहीं बजा सकते थे। हमने दोनों परंपराओं को लागू किया। परिवार सहित रामपुर से सीतापुर जेल शिफ्ट किए गए आजम खां, अखिलेश करेंगे मुलाकात। सांसद आजम खां और विधायक पत्नी व उनके बेटे अब्दुल्ला आजम को गुरुवार की सुबह सीतापुर जेल में शिफ्ट किया गया। तीनों को गुरुवार तड़के पांच बजे ही सीतापुर की जेल के लिए भेज दिया गया। जिलाधिकारी आंजनेय कुमार सिंह ने इसकी पुष्टि की है। आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव भी गुरुवार को आजम खां से मुलाकात कर सकते हैं। इससे पहले सपा सांसद और पूर्व मंत्री आजम खां, उनकी विधायक पत्नी डॉक्टर तजीन फातिमा और बेटे अब्दुल्ला आजम को स्थानीय अदालत ने बुधवार को रामपुर जेल भेज दिया था। अदालत ने यह आदेश अब्दुल्ला के दो जन्म प्रमाण पत्र बनवाने के मामले में सुनाया था। आजम खां ने पत्नी और बेटे के साथ रामपुर की अदालत में सरेंडर किया था। इसके बाद इन सभी को 2 मार्च तक न्यायिक हिरासत में रखने का आदेश दिया गया था। अदालत ने उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट और संपत्ति कुर्क करने के आदेश दिए थे, जिसके बाद तीनों ने बुधवार को दोपहर करीब सवा बारह बजे एडीजे छह धीरेन्द्र कुमार की अदालत में सरेंडर किया था।
दिल्ली हिंसा की सुनवाई कर रहे जज मुरलीधर का तबादला, पुलिस को लगाई थी फटकार। पिछले कुछ दिनों में देश की राजधानी में हुई हिंसा को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट में बुधवार सुनवाई के दौरान दिल्ली पुलिस को जमकर फटकार लगाई गई। हालाँकि फटकार लगाने वाले जस्टिस एस मुरलीधर का तबादला दिल्ली हाईकोर्ट से पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट में कर दिया गया। बता दें कि बुधवार को उन्होंने इस मामले की सुनवाई गुरुवार तक के लिए स्थगित कर दी थी। बाद में इस मामले की सुनवाई मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली पीठ को सौंप दी गई थी। राष्ट्रपति भवन से जस्टिस एस मुरलीधर को तबादले की अधिसूचना भी जारी कर दी गई है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भारत के मुख्य न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े के साथ परामर्श करने के बाद जस्टिस एस मुरलीधर का तबादला दिल्ली उच्च न्यायालय से पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय में किया है। इसके साथ ही उन्हें अपने कार्यालय का प्रभार संभालने का निर्देश भी दिया गया। दिल्ली उपद्रव, हिंसा में मरने वालों की संख्या 30 पहुँची, 106 लोग गिरफ्तार। उत्तर पूर्वी दिल्ली में हिंसा और उपद्रव में मरने वालों की संख्या बढ़ती जा रही है। हिंसा में छप्पन पुलिसकर्मियों सहित करीब 200 लोग घायल बताए जा रहे हैं और अब तक 30 लोगों की मौत हो चुकी है। हिंसा के बीच आईबी के एक अधिकारी का शव नाले से बरामद किया गया है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बुधवार को लोगों से शांति और भाईचारा बनाए रखने की अपील की है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल को दिल्ली हिंसा से निपटने की ज़िम्मेदारी सौंपी गई। डोभाल ने बुधवार को हिंसा प्रभावित इलाकों का दौरा किया। दिल्ली पुलिस के मुताबिक हिंसा मामले में अब तक 106 लोगों को गिरफ्तार किया गया है और 18 एफआईआर दर्ज की गई हैं। दिल्ली हिंसा के बीच आप पार्षद पर लगा आईबी के अफसर की हत्या का आरोप। दिल्ली हिंसा में इंटेलिजेंस ब्यूरो के अधिकारी अंकित शर्मा की हत्या के मामले में आम आदमी पार्टी के नेता की भूमिका संदिग्ध मानी जा रही है। आम आदमी पार्टी के पार्षद मोहम्मद ताहिर हुसैन और उनके समर्थकों पर इंटेलिजेंस ब्यूरो के अधिकारी की हत्या के आरोप लग रहे हैं। वहीं मोहम्मद ताहिर हुसैन अब पुलिस से बचते फिर रहे हैं और ताहिर ने अपना एक वीडियो जारी कर खुद को पाक साफ बताया है। जानकारी के मुताबिक पूर्वोत्तर दिल्ली में शाहदरा, नेहरू नगर, चांदबाग के इलाके में रुतबा रखने वाले ताहिर हुसैन निर्वाचन क्षेत्र उनसठ ई नेहरू विहार से आपके पार्षद हैं। अंकित शर्मा के भाई ने एक चैनल से बातचीत करते हुए कहा कि ये CAA एनआरसी के नाम पर जो लोगों को मार रहे हैं उसे बंद करें। मेरा घर तो बर्बाद हो गया, वो ड्यूटी से आ रहे थे, साढ़े चार बजे उन्हें गली के बाहर ले गए, खींच करके ले गए। इंटेलिजेंस ब्यूरो के अधिकारी ने आरोप लगाया कि निगम पार्षद के लोग उस मकान में चार को लेकर गए, तीन की बॉडी मिल चुकी है, एक की नहीं मिली। वहीं एक वीडियो सामने आया है जिसमें आप पार्षद ताहिर हुसैन रॉड के साथ छत पर दिखाई दे रहे हैं। उनके साथ कुछ समर्थक भी मौजूद हैं। बाकी की खबरों के लिए देखते रहिए Newstimes Network.